Hello friends, welcome to SEEKHSHA। तो friends, MCQs on general science discuss कर रहे हैं। मैंने पहले भी आपको पिछले वीडियो में बताया, this is the second lecture. Alright, पहले वीडियो में मैंने आपको इम्पोर्टेंस बताई है science, इंग्लिश और Computer Applications जैसे सब्जेक्ट्स की in your UPSC EPFO exam. Alright, and science के लिए मैंने आपको एक ही चीज़ बताई है कि UPSC के वेरियस एग्जाम्स में हम पास्ट ईयर क्वेश्चंस जो हैं वो देखें, काफ़ी ज़्यादा हमारा कवर उन्हीं से हो जाएगा, ठीक है। तो उसी लिए मैं आपको पास्ट ईयर क्वेश्चंस ही जो है वो करा रहा हूँ वेरियस एग्जामिनेशंस के। अभी हम CISF AC EXE LDCE का एग्जाम हुआ था 2021 में UPSC जो कंडक्ट करता है, उसमें जो General Science के क्वेश्चंस आए हैं वो देख रहे हैं। पिछले वीडियो में हमने 5 क्वेश्चंस देखे थे, इस वीडियो में भी 5 क्वेश्चंस देखेंगे। ओके, चलो, तो सबसे पहला सवाल जो पूछा था UPSC ने इस एग्जाम में वो था light waves are. Light waves का नेचर बेसिकली पूछा था कि प्रोग्रेसिव होती हैं, मैकेनिकल होती हैं, लॉन्गिट्यूडिनल होती हैं या ट्रांसवर्स होती हैं नेचर में। ऑलराइट, अगर, अ, लाइट वाला जो चैप्टर है एनसीईआरटी में वो आपने पढ़ा है तो इसका आंसर आप बहुत इजीली, अ, कर सकते हो, ठीक है। तो आंसर इसका क्या होगा, it will be option D, transverse in nature. तो ट्रांसवर्स और लॉन्गिट्यूडिनल वेव्स जो है, दो टाइप की वेव्स होती हैं। तो ये ट्रांसवर्स और लॉन्गिट्यूडिनल वेव्स होती क्या है, क्या डिफरेंस होता है दोनों में, ठीक है। तो अगर वेव की जो वाइब्रेशन है और जो प्रोपगेशन है, प्रोपगेशन होता है मूवमेंट, ठीक है। अगर वेव की मूवमेंट और जो उसकी वाइब्रेशन जनरेट हो रही है, ठीक है, वो सेम डायरेक्शन में है, ठीक है, यानी कि अगर वेव भी ऐसे जा रही है एंड उसकी प्रोपगेशन भी, अ, वेव की प्रोपगेशन भी इसी डायरेक्शन में है and its vibration is also in the same direction, then we call it as longitudinal waves. तब हम उनको क्या कहते हैं कि भाई लॉन्गिट्यूडिनल वेव्स हैं। इसका बेस्ट एग्जाम्पल होता है, अ, योर म्यूजिक स्पीकर्स, ठीक है। म्यूजिक स्पीकर्स यानी कि जो साउंड है वो आपकी लॉन्गिट्यूडिनल वेव की फॉर्म में ट्रैवल करती है। उसके बाद लाइट वेव्स, अ, जो ट्रांसवर्स वेव्स होती हैं उनमें क्या होता है कि जो, अ, प्रोपगेशन है और जो वाइब्रेशन है वो परपेंडिकुलर होती है। वो क्या होती है, परपेंडिकुलर होती हैं। तो ऐसी वेव्स को हम क्या कहते हैं, ट्रांसवर्स वेव्स कहते हैं। और इसमें आपका एग्जाम्पल आ जाता है लाइट वेव्स का, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपने ध्यान में रखनी है। एक चीज़ आपने और करनी है जो अब आपके लिए होमवर्क है, जो आपने नीचे कमेंट सेक्शन में बताना है, आपने मुझे एग्जाम्पल देने की कोशिश करनी है ट्रांसवर्स वेव्स की और लॉन्गिट्यूडिनल वेव्स की, ठीक है। आपने एग्जाम्पल देने का ट्राई करना और वो कमेंट सेक्शन में पोस्ट करना है। गूगल कीजिए, थोड़ा सा सर्च कीजिए। चलिए next question, electric generator primarily converts, electric generator क्या कन्वर्ट करता है, ठीक है, एनर्जी को कन्वर्ट करता है। तो which energy is converted to which energy, सीधा सा सवाल है। Electric energy is converted to heat energy, electric energy is converted to sound energy, electric energy is converted to mechanical energy, mechanical energy is converted to electrical energy, ठीक है। वैसे तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, अगर जरा सा भी आप अपना कॉमन सेंस यूज करोगे, इलेक्ट्रिक जनरेटर चलते हुए हम सबने देखा है, ऐसा तो है नहीं कि हमने चलते हुए नहीं देखा। तो इसमें आंसर क्या होना चाहिए? कुछ बच्चे कहेंगे कि सर ऑप्शन बी भी हो सकता है, आंसर इसका ऑप्शन डी है। कुछ कहेंगे ऑप्शन बी भी हो सकता है, वो ज़्यादा दिमाग लगाते हैं ना जब हम, तब हम इसका ऑप्शन बी भी कर देते हैं कि सर हमने ना जनरेटर चलते हुए देखा है और वो ना बहुत ज़्यादा आवाज़ करता है तो इलेक्ट्रिक एनर्जी साउंड में कन्वर्ट हो रही है। बेटा वो डीजल इन्वर्टर होता है, इलेक्ट्रिक इन्वर्टर इतनी वॉइस नहीं करता, और अगर इस तरह के आप आंसर दोगे तो फिर पेपर में दिक्कत आ जाएगी। ठीक है, आंसर इसका क्या होगा, मैकेनिकल एनर्जी जो है, मैकेनिकल एनर्जी जो है वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में अल्टीमेटली कन्वर्ट होती है। इलेक्ट्रिक जनरेटर होता किस लिए है? इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए होता है ना। तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को हीट एनर्जी में या इलेक्ट्रिकल एनर्जी को साउंड एनर्जी में या इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करके करोगे क्या? अल्टीमेटली तो तुम्हें इलेक्ट्रिसिटी चाहिए ना, इलेक्ट्रिकल एनर्जी चाहिए। सारा प्रोसेस छोड़ो, इंजीनियरिंग में घुसना छोड़ो, इंजीनियरिंग में मत घुसो कि भाई मैकेनिकल एनर्जी से इलेक्ट्रिकल एनर्जी वो अंदर घूमता है, मैकेनिकल एनर्जी होती है वो फिर इलेक्ट्रिसिटी, मैं कह ही नहीं रहा। अगर कॉमन सेंस भी देखोगे तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी से किसी और एनर्जी में बदल के करोगे क्या? ये तो पता है ना जनरेटर किस लिए काम आता है, है ना। तो आंसर यहाँ पर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है, सो इन एन इलेक्ट, ये सिंगल एक लाइन लिखी हुई है एनसीईआरटी में, in an electrical generator mechanical energy is used to rotate a conductor in a magnetic field to produce electricity. Mechanical energy का इस्तेमाल किया जाता है कंडक्टर को रोटेट करने के लिए मैग्नेटिक फील्ड में, जिससे फिर बिजली का उत्पादन होता है। ऑलराइट, सिंपल सा सवाल है। अगर ये सवाल आ जाए पेपर में तो अगर इसमें हम स्कोर ना करके आए तो फिर क्या फायदा है ना। थर्ड क्वेश्चन देखो, the equipment used to measure the electrical current in a closed circuit is. अगर आपको एक क्लोज सर्किट में इलेक्ट्रिक करंट को मेजर करना है तो इसमें से आप कौन सी डिवाइस का इस्तेमाल करोगे? गैल्वेनोमीटर, एमीटर, वोल्टमीटर या फिर कंपास नीडल। ठीक है, डायरेक्ट क्वेश्चन है, एनसीईआरटी में से डायरेक्ट क्वेश्चन है, कहीं से बाहर से क्वेश्चन नहीं है। ठीक है, बच्चे लूसेंट पढ़ते हैं, ये पढ़ते हैं, वो पढ़ते हैं, एनसीईआरटी पढ़ लो बेस्ट है। ठीक है, एनसीईआरटी पढ़ लो बेस्ट है। लूसेंट भी दो अच्छी किताब है, क्विक पढ़ने के लिए, जल्दी पढ़ने के लिए अच्छी किताब है, उसमें भी कवर्ड है ये सारी चीज़ें, ऐसी बात नहीं है। पर कुछ चीज़ें बहुत ज़्यादा डिटेल में चले जाते हैं वो लोग जो अपने लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं होती, बहुत जनरल से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे आप देखोगे। ठीक है, आंसर इस केस में होगा आपका ऑप्शन ए गैल्वेनोमीटर। तो गैल्वेनोमीटर ये as it is box given है एनसीईआरटी में गैल्वेनोमीटर के ऊपर, और वहीं से ये क्वेश्चन फ्रेम किया गया है। So it is an instrument that can detect the presence of current in a circuit. ठीक है, the pointer remains at zero. Galvanometer कुछ ऐसा दिखता है, नॉर्मली पॉइंटर जो है जीरो पे रहेगा। Okay, for zero current flowing through it, it can deflect either to the left or to the right of the zero mark depending on the direction of the current. ठीक है, तो डायरेक्शन ऑफ द करंट के बेसिस पे ये लेफ्ट या राइट जो है वो डिफ्लेक्ट करता है। ओके, चलिए फोर्थ क्वेश्चन, a hundred watt electric bulb. अब देखो जनरल एप्लीकेशन का क्वेश्चन है, हम सब लोग घर पे बिजली का बिल भरते हैं तो हमें आइडिया होना चाहिए कि बिजली का बिल किस तरह से भरा जाता है। A hundred watt electric bulb is used for eight hours a day. What would be the units of energy consumed in the month of April? 100 watt का बिजली का बल्ब है, आठ घंटे चलाया जाता है रोज अप्रैल के महीने में, तो एनर्जी कितनी कंज्यूम हुई? अब एनर्जी कंज्यूम्ड का सिंपल सा एक फॉर्मूला होता है, देसी भाषा में समझ लो। पावर कितनी है, हंड्रेड वोल्ट इंटू टाइम, ठीक है, पावर इंटू टाइम। ओके, अब पावर इसकी कितनी है, पावर है हंड्रेड वोल्ट, टाइम कितना है एट आवर्स। कितने दिनों के लिए? अप्रैल के महीने में कितने दिन होते हैं? अप्रैल के महीने में तीस दिन होते हैं। अप्रैल के महीने में कितने दिन होते हैं, तो इसको इंटू थर्टी कर दोगे तो नंबर ऑफ यूनिट्स कंज्यूम कितनी आ जाएंगी, hundred into eight, eight hundred, eight hundred into thirty, twenty four thousand, ठीक है। तो ट्वेंटी फोर थाउजेंड जो है एनर्जी कंज्यूम हुई, ठीक है। पर यहां पर तो ट्वेंटी फोर थाउजेंड ऑप्शन में ही नहीं है, यानी कि ये जो ऑप्शंस गिवन है ये किलो वाट के गिवन है और हमारे पास आया है वॉट, ठीक है। तो अगर अब हमने इसको वॉट को किलो वाट में कन्वर्ट करना है तो हम इसको डिवाइड कर देंगे थाउजेंड से, ठीक है। थ्री से थ्री कट गया, आंसर क्या हो जाएगा आपका ट्वेंटी फोर यूनिट्स, ठीक है। तो सीधा सा तरीका है, देसी सा तरीका है। अगर इस तरह का क्वेश्चन आता है, जितनी पावर आपको गिवन है और टाइम उससे इंटू कर दो, आंसर में देख लो कि किलो वाट पर में, किलो वाट में लग रहा है या वॉट में लग रहा है। अब क्या पता है यहाँ पर ऑप्शन ऐसे होते हैं ट्वेंटी फोर थाउजेंड, सिक्सटीन थाउजेंड। वैसे जनरली जो आपकी यूनिट्स होती हैं, जो आपके घर के बिजली का बिल आता है उसमें वो भी किलो वाट्स में होता है। यूनिट्स जनरली हम किलो वाट में ही मेजर करते हैं, ओके। अच्छा, अब ये दूसरे तरीके से क्वेश्चन भी दिया जा सकता था। अब फॉर एग्जाम्पल क्वेश्चन दे देता है, यहाँ पर ये क्वेश्चन ना खत्म करता, what would be the units consume energy consumed in the month of April की जगह ये लिख देता eight hours a day in April, इस तरह से स्टेटमेंट लिख देता, ओके। uh, आगे लिख देता cost per unit is five rupees, what will be the bill, what will be the bill, कितना बिल पे करना पड़ेगा, ठीक है। तो इस केस में क्या करना था, आप 24 यूनिट तो ऐसी ही आती जैसे हमने अभी निकाली है 24 यूनिट्स। सिंपली आप क्या करते 24 को इंटू फाइव कर देते, ठीक है। तो क्या आ जाता कि भाई एक सौ बीस रुपए का बिल आएगा, पांच रुपए पर यूनिट है ना, अपनी 24 यूनिट तो निकल ही चुकी है, तो एक सौ बीस रुपए का बिल आ जाएगा। नीचे ऑप्शन में रुपीज में होता फिर, ठीक है। तो इस तरह से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। एनसीईआरटी में एग्जाम्पल्स इस तरह के दिए हुए हैं, तो तैयार रहना है हमने। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन। ये तो सिंपल सा है, बचपन से पढ़ते खा रहे आ, खाते आ रहे हैं। Chips bag contains which gas, जो आपके चिप्स बैग होते हैं, जो आप लेज कुरकुरे वगैरह खाते हो, उसमें एक गैस होती है जिसकी वजह से वो जो है फूला हुआ होता है पैकेट, ठीक है। ऑक्सीजन होती है, हाइड्रोजन होती है, कार्बन डाइऑक्साइड होती है या नाइट्रोजन होती है। तो आंसर इसका इजी सा है, ऑप्शन डी नाइट्रोजन गैस जो है जनरली चिप्स बैग्स में यूज की जाती है, ठीक है। क्यों यूज की जाती है? देखो फैट्स एंड ऑयल्स होते हैं इन चिप्स के अंदर, पैक्ड प्रोडक्ट्स के अंदर, और ये जो फैट्स एंड ऑयल्स हैं ये ऑक्सीडाइज हो जाते हैं नॉर्मली अगर आप इनको ओपन में रखोगे, एंड ऑक्सीडाइजेशन की वजह से they can become rancid, smell change हो जाता है, टेस्ट चेंज हो जाता है, okay, not good for health हो जाते हैं। आप कभी किसी चिप्स के पैकेट में से सारी गैस निकाल दो, उसमें हल्का सा होल करके उसको एक आध दिन बाद खा के देखना, उसका टेस्ट बिल्कुल चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो इसी वजह से इट बिकम्स इंपॉर्टेंट कि ऑक्सीडाइ-, ऑक्सीडेशन को स्मॉल किया, जो है ऑक्सीडेशन को स्लो किया जाए, और वो कैसे होगा? एंटीऑक्सीडेंट्स यूज करके। तो पहले तो जो खाना होता है, जो इस तरह का खाना होता है which can change in, which can convert into rancid, which can become rancid because of the fats and oils, उसमें एंटीऑक्सीडेंट्स यूज किए जाते हैं, ठीक है। उसके अलावा आप ऑक्सीडेशन को कैसे स्लो कर सकते हो? अगर आप फूड को कंटेनर्स में रख रहे हो जो एयर टाइट कंटेनर्स हैं, तब आप ऑक्सीडेशन स्लो कर सकते हो, ठीक है। सिमिलरली जो ये चिप्स मैन्युफैक्चरर्स होते हैं, ये क्या करते हैं, चिप्स बैग्स में जो है गैस फ्लश कर देते हैं, जैसे नाइट्रोजन जैसी। इट ऑल्सो प्रिवेंट्स ऑक्सीडाइजेशन, इसी वजह से ये गैसेस जो है वो यूज की जाती हैं इनमें, ठीक है। इस तरह के देखो, अ, कितने मतलब, अ, डायरेक्ट ये भी आपका एनसीईआरटी में से ही सवाल है और एप्लीकेशन बेस्ड सवाल है। ज्यादातर सवाल आपको एप्लीकेशन बेस्ड ही मिलेंगे। इलेक्ट्रिक जनरेटर एप्लीकेशन बेस है, चिप्स एप्लीकेशन बेस है, पावर कितनी लगी एप्लीकेशन बेस है, ठीक है। गैल्वेनोमीटर नॉट सो एप्लीकेशन बेस्ड, पर फिर भी जनरल चीज है, इतना पता होना चाहिए, ठीक है ना। चलिए तो ऑलराइट फ्रेंड्स, ये था पांच क्वेश्चन हमारे इस, अ, वीडियो के हो गए हैं, पांच पांच क्वेश्चन ही करेंगे। एंड आई होप आपको मज़ा आया होगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और शेयर जरूर कीजिए। बाकी की प्लेलिस्ट आपकी स्क्रीन पर हैं, वो भी आप देख सकते हैं। मिलेंगे अगले वीडियो में। All the best and bye bye.